ये इलेक्ट्रॉन विन्यास सही होगा, ये गलत होगा। ये सारे क्या हैं, अपवाद हैं और इन अपवादों को ध्यान में रखकर आप इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिखेंगे। ये भी सही है और आप इस प्रकार भी इसके इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिख सकते हैं। होना चाहिए, लेकिन इसका वास्तविक इलेक्ट्रॉन विन्यास ये नहीं होता। तो ये इलेक्ट्रॉन विन्यास सही है, ये गलत है।
दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको परमाणु का इलेक्ट्रॉन विन्यास निकालना समझाऊंगा, तो इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको किसी भी परमाणु का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखना आ जाए। दोस्तों देखिए, पहले हम परमाणु के इलेक्ट्रॉन विन्यास को देखें कि जो परमाणु का इलेक्ट्रॉन विन्यास क्या होता है। परमाणु के कक्षकों के अंदर जो इलेक्ट्रॉनों का वितरण किया जाता है यानी उसको भरा जाता है, वही इलेक्ट्रॉन विन्यास कहलाता है। कि इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखने के लिए कुछ नियम ध्यान में रखने होंगे और उस नियमों के अनुसार हम इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखते हैं। दोस्तों इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तरीका तो सीधा हम उपकोषों के अंदर इलेक्ट्रॉन को भरते हैं, जैसे उपकोष होते हैं एस, पी, डी और एफ, इस प्रकार ये उपकोष होते हैं और इन उपकोषों के अंदर जो इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, पी के अंदर अधिकतम छः इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, डी के अंदर अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं और एफ जो उपकोष है उसमें अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? जो ये उपकोष होते हैं इनमें कक्षक होते हैं, जैसे उपकोष एस है, इसके अंदर एस एक ही प्रकार का कक्षक होता है इसमें, और पी उपकोष है इसमें तीन कक्षक होते हैं, और जो डी होता है इसमें पांच कक्षक होते हैं, और जो एफ उपकोष है इसमें सात कक्षक होते हैं। अब हम या तो डायरेक्ट जो उपकोष हैं इसमें इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, जैसे इसमें अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं तो दो, इसमें छः भर सकते हैं तो छः, इसमें दस भर सकते हैं तो दस, और इसमें चौदह भर सकते हैं तो चौदह। तो जो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होगी उसके अनुसार हम इन इनमें इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। जैसे हमारे पास एफ कक्षक के अंदर हमें इलेक्ट्रॉन भरना है और एफ कक्षक के अंदर मान लो पाँच इलेक्ट्रॉन है तो पाँच इलेक्ट्रॉन इस प्रकार हम भरेंगे, यानी कि ऊपर घात के रूप में इसको लगाते हैं। और यदि हमें जैसे ये एफ कक्षक में पाँच इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो इनको हम ऐसे भरेंगे वन टू थ्री फोर फाइव इस प्रकार। तो ये हुंड के नियम अनुसार हम इनमें इलेक्ट्रॉन भरते हैं, क्योंकि हुंड ने ये बताया था कि जब तक पूरे कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन ना आ जाए तब तक इलेक्ट्रॉन युग्मित नहीं होंगे। ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रमों में हम उपकोषों के अंदर इलेक्ट्रॉन भरते हैं। जो आफबाउ का जो सिद्धांत है उसके आधार पर इलेक्ट्रॉन न्यूनतम ऊर्जा तल से भरा जाता है, यानी कि सबसे कम ऊर्जा जिसकी होगी उसमें पहले इलेक्ट्रॉन भरेंगे और उसके बाद में जैसे जैसे ऊर्जा बढ़ती जाएगी उस प्रकार हम इलेक्ट्रॉन को भरते हैं। जैसे देखिए ऊर्जा का जो बढ़ता हुआ क्रम हम कैसे निर्धारित करेंगे, इस प्रकार हम एक से लेके आठ तक हमने गिनती लिखी है, इसके आगे भी आठ से नौ दस इस प्रकार लिखेंगे तो one S, two S, three S, four S, five X, six S, seven S, eight S, इस प्रकार लिखने के बाद में ये लाइन हम खाली छोड़ेंगे और फिर दो से हम टू पी लिखेंगे,
Two P, three P, four P, five P, six P, seven P, eight P. फिर ये हम खाली छोड़ेंगे, मतलब वन डी और टू डी हम नहीं लिखेंगे, थ्री डी से स्टार्ट करेंगे। तो three D, four D, five D, six D, seven D, eight D इस प्रकार लिखेंगे। फिर थ्री डी वाले को भी हम खाली छोड़ेंगे और फिर इसको हम खाली छोड़ेंगे, थ्री एफ नहीं लिखेंगे, फोर एफ से स्टार्ट करेंगे, four F, five F, six F, seven F और एट एफ। ऊपर से पहली एक से लेके आठ तक एस वाली लाइन लिखी, फिर हमने दो से स्टार्ट किया, फिर आठ तक लिखी, फिर तीन से स्टार्ट किया, फिर आठ तक लिखी, फिर चार से स्टार्ट किया, फिर आठ तक। अब इसको इस प्रकार काटेंगे, देखो पहले वन एस को लिखेंगे, फिर टू एस को, फिर टू पी को, फिर थ्री एस को, फिर थ्री पी को, फिर फोर एस को, फिर three D, four P, five S, फिर four D, five P, six S, four F, five D, six P, seven S, five F, six D, seven P, eight S. इस प्रकार ये क्रम होगा, जो कि हम इस प्रकार इस क्रम को लिख सकते हैं। पहले one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D, four P, five S, four D, five P, six S, four F, five D, six P. इस प्रकार ये आगे चलता जाएगा। जैसे जैसे हम इधर चल रहे हैं वैसे ऊर्जा का मान है वो बढ़ता जा रहा है। अब हम इसमें जो इलेक्ट्रॉन भरते हैं तो हम इलेक्ट्रॉन किस प्रकार भरेंगे। देखिए जैसे हमें कोई इलेक्ट्रॉन भरना है, जैसे नाइट्रोजन का हमें इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखना है, तो नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखने के लिए हमें सबसे पहले नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक का पता होना चाहिए। अगर आपको इनके जो परमाणु क्रमांक वगैरह ध्यान में नहीं है तो मैंने एक वीडियो डाल रखा है, उस वीडियो को आप देखकर क्रम से इन तत्वों को याद कर सकते हैं। तो जो नाइट्रोजन होता है उसका परमाणु क्रमांक सात होता है, तो जितने परमाणु क्रमांक होते हैं उतने ही उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इसका अगर नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखें तो इसके अनुसार देखिए one S, two S, two P इस प्रकार में हम लिखेंगे तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा वन एस, और एस के अंदर अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन, तो सात में से दो इलेक्ट्रॉन तो हमने यहाँ पर दिए हैं। फिर उसके बाद में आता है टू एस, यहाँ पर भी एस कक्षक है तो एस के अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे हम, क्योंकि एस कक्षक में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। तो इस प्रकार हमने चार इलेक्ट्रॉन भर दिए हैं। अब इसके बाद में हमारे पास से सात में से चार चले गए, तो हम हमारे पास से तीन इलेक्ट्रॉन और बचे हैं। इसके बाद में टू एस के बाद में आता है टू पी, और टू पी के अंदर अधिकतम छः इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, लेकिन हमारे पास तीन इलेक्ट्रॉन शेष रहे हैं। तो इस प्रकार हम इस नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिख सकते हैं। और यदि दूसरे तरीके से हम कक्षकों के अंदर भरें तो देखो एस का एक ही प्रकार का है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, और जो टू पी है, टू एस है उसमें भी दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, एस है, और जो पी कक्षक है वो तीन प्रकार का है, तो इसमें इस प्रकार तीन इलेक्ट्रॉन हम हुंड के नियम अनुसार भरेंगे। तो या तो हम इलेक्ट्रॉन विन्यास इस तरीके से लिखें या इस तरीके से हम इसके इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिख सकते हैं। इसके अलावा एक उदाहरण हम और लें, जैसे हमने नियोन का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखना है। नियोन, नियोन उत्कृष्ट गैस है और इसका परमाणु क्रमांक है वो दस है, मतलब दस नंबर पर ये आता है। तो उसी प्रकार से पहले वन एस, फिर उसके बाद में टू एस और उसके बाद में टू पी लिखा जाता है। तो एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, तो दो, दूसरा जो एस है टू एस, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं क्योंकि एस कक्षक है और इसमें अधिकतम छः इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। तो दस में से चार इलेक्ट्रॉन तो हम एस कक्षक में भर दिए, अब जो शेष छः इलेक्ट्रॉन रहे वो इसमें भर सकते हैं। तो इस प्रकार इसका जो कक्षक है वो पूरा भरा हुआ है। तो ये इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास है। अगर हम कक्षकों के रूप में लिखें तो कक्षकों के रूप में इस प्रकार एस कक्षक एक एक प्रकार का है, इसमें दो दो इलेक्ट्रॉन है तो दो दो इलेक्ट्रॉन इस प्रकार हम भर देते हैं। और जो पी कक्षक है वो तीन प्रकार का है, तो इसमें पहले एक दो तीन इस प्रकार भर के फिर ये युग्मित होंगे। तो इस प्रकार ये दस इलेक्ट्रॉन थे जो नियोन में है, पूरा भरा हुआ है। तो इस प्रकार हम इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास लिख सकते हैं। सुविधा के लिए हम पहले उत्कृष्ट गैसों को लिखकर फिर इलेक्ट्रॉन विन्यास लिख देते हैं। जैसे हम, हमें इक्कीस नंबर पर जो स्केडियम आता है उसका इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखना है, तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास हम इस प्रकार लिख सकते हैं। देखो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फिर उसके बाद में आता है थ्री डी वन और फोर एस टू। देखिए जो आर्गन के बाद में थ्री डी और फिर उसके बाद में फोर एस। तो इसी प्रकार हम और उदाहरण ले बाद आने वाले जो तत्व हैं इक्कीस से लेकर तीस तक, ये संक्रमण श्रेणी के तत्व हैं और इसमें जो इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखते हैं वो इस क्रम में लिखते हैं one S two, two S two, two P, three S, three P, three D, four S, इस प्रकार। तो देखिए जो थ्री डी है, थ्री डी को हमने पहले लिखा है और फोर एस को बाद में, जबकि आव आवभाव के नियम के अनुसार फोर एस पहले आता है और थ्री डी बाद में आता है। जब हम इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो पहले फोर एस में भरेंगे, उसके बाद में थ्री डी के अंदर भरेंगे। लेकिन जब क्रम में लिखते हैं तो थ्री डी को पहले लिख देते हैं और फोर एस को बाद में लिखते हैं। तो इस प्रकार हमने ये लिखा है। तो ये स्केडियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास है। अब देखिए इसके निकटतम जो उत्कृष्ट गैस है जो आर्गन आती है, जो अट्ठारह नंबर पर आती है, तो आर्गन का इलेक्ट्रॉन विन्यास देखें अट्ठारह नंबर पर, तो देखिए one S, two S, two P, three S और थ्री पी, यहाँ तक का इलेक्ट्रॉन विन्यास है वो आर्गन का इलेक्ट्रॉन विन्यास है। तो हम इसको आर्गन को ऐसे लिख के और फिर उसके बाद में थ्री डी वन और फोर एस टू, इस प्रकार इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास हम सुविधा के लिए लिख सकते हैं। ये भी सही है और आप इस प्रकार भी इसके इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिख सकते हैं, जो कि निकटतम उत्कृष्ट गैस है उसको लिख के और फिर आगे के दो कक्षक हैं उनको हम लिख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, इसमें कुछ अपवाद भी हैं जो जिसमें इलेक्ट्रॉन है वो आवभाव के नियम के अनुसार नहीं लिखे जाते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है कि जैसे या ऐसा कक्षक हो जो या तो अर्धपूरित होने वाला हो या पूर्णपूरित होने वाला हो, तो हम उसको अर्धपूरित और पूर्णपूरित कर लेते हैं, क्योंकि अर्धपूरित और पूर्णपूरित जो कक्षक होते हैं वो ज़्यादा स्थायी होते हैं। जैसे हम क्रोमियम के इलेक्ट्रॉन विन्यास की बात करें तो क्रोमियम 24 नंबर पर आता है। अगर इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखते हैं तो इलेक्ट्रॉन विन्यास कैसे लिखा जाएगा, देखिए पहले आर्गन और आर्गन के बाद में थ्री डी और फिर उसके बाद में फोर एस।
अब देखिए आउफबाउ के नियम के अनुसार तो ये इलेक्ट्रॉन विन्यास होना चाहिए, लेकिन इसका वास्तविक इलेक्ट्रॉन विन्यास ये नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर देखो थ्री डी है, पांच प्रकार का है। अगर इसमें एक इलेक्ट्रॉन और आ जाए तो ये अर्धपूरित हो जाएगा और अर्धपूरित ज़्यादा स्थायी होता है, तो इसके इलेक्ट्रॉन विन्यास को हम इस प्रकार लिखेंगे थ्री डी फाइव और यहाँ पर फोर एस वन, इस प्रकार इसके इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन विन्यास सही है, ये गलत है। इसी प्रकार हम और उदाहरण लें तो कॉपर का इलेक्ट्रॉन विन्यास आउफबाउ के नियम अनुसार क्या होगा, देखो आर्गन थ्री डी नाइन और फोर एस टू, ये इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा आउफबाउ के नियम अनुसार तो। लेकिन यहाँ पर देखो थ्री डी है, उसको अगर एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो ये पूर्ण पूरित हो जाएगा, तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास है वो इस प्रकार आएगा आर्गन थ्री डी टेन और फोर एस वन, इस प्रकार इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा। ये इलेक्ट्रॉन विन्यास सही होगा, ये गलत होगा। इसी प्रकार अन्य कई और अपवाद हैं, जैसे एम ओ है जो कि बयालीस नंबर पर आता है, पी डी है जो कि छियालीस नंबर पर आता है, ए जी है जो कि सैंतालीस नंबर पर आता है, और डब्लू है जो कि चौहत्तर नंबर पर आता है, ए यू है जो कि उन्यासी नंबर पर आता है। तो ये सारे क्या हैं, अपवाद हैं, और इन अपवादों को ध्यान में रखकर आप इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिखेंगे। अब जैसे हम और कोई इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखें, जैसे हमें मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखना है तो मैग्नीशियम बारह नंबर पर आता है, तो मैग्नीशियम बारह नंबर पर आता है तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे। तो देखो आउफबाउ के नियम अनुसार पहले वन एस, फिर टू एस, फिर टू पी, फिर थ्री एस, इस प्रकार आगे चलता रहेगा। ये बारह इलेक्ट्रॉन है, एस में दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं तो दो, ये भी एस है तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, पी में छः भर सकते हैं। अब देखो ये टोटल मिला के दस इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, छः तो इसमें, चार इसमें, दोनों में मिला के तो दस और दो बच गए वो इसमें। तो ये मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास है। अगर हम इसको इसके निकटतम उत्कृष्ट गैस देखें, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल दस इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं और दस इलेक्ट्रॉन पर उत्कृष्ट गैस नियोन आती है, तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास नियोन, फिर इसको ऐसे लिख के और थ्री एस टू, ये इलेक्ट्रॉन विन्यास भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार हम इनके इलेक्ट्रॉन विन्यास को लिख सकते हैं।